Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, tyres and wheel series का ये पार्ट 37 है। कंप्लीट सीरीज का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स, हम में से ज़्यादा लोग जब अपने bike, कार, scooter इन सब के लिए नया Tyre खरीदने वाले होते हैं तो ज़्यादातर लोग Tyre के डिज़ाइन को ज़्यादा प्रीफर करते हैं, यानी कि Tyre दिखने में कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव है, Tyre का जो tread का पैटर्न है वो कितना ज़्यादा यूनिक है, कितना ज़्यादा Fancy, और जो सबसे ज़्यादा उनके Fancy Tyre पसंद आता है, मैक्सिमम लोग उसी तरह के Tyre को अपनी गाड़ी में लगा लेते हैं बिना ये सोचे समझे कि उसके वजह से उनकी जो राइडिंग है, जो ड्राइविंग है वो सेफ हो रही है कि अनसेफ हो रही है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि जितने भी Tyre मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उन्हें तो ये बिल्कुल पता है कि मार्केट में हर तरह के कस्टमर, उन्हें पता है कि कुछ कस्टमर ऐसे भी हैं जो कि Tyre के इन टेक्निकल टर्म्स पे ध्यान देते हैं, इनका ख्याल रखते हैं। उन्हें पता है कि मैक्सिमम कस्टमर तो मार्केट में ऐसे घूम रहे हैं जिन्हें चाहिए Fancy यूनिक दिखने वाला Tyre, जो उनके जो गाड़ी का लुक है उसे और ज़्यादा अट्रैक्टिव कर दे, और इसी का वो फायदा उठाते हैं। वो तो मार्केट में हर तरह के Tyre जो है वो ला देते हैं और आपको चॉइस देते हैं कि भाई आपको जो लेना है लो, और मैक्सिमम लोग गलती करते हैं। तो आगे इस वीडियो में जो Tyre के tread पैटर्न्स का इंपॉर्टेंस है और आपको अगर Tyre को खरीदना है तो आपको किस tread पैटर्न वाले Tyre को खरीदना चाहिए जो कि आपकी राइडिंग को अनसेफ नहीं बनाएगा, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखा और इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अपने इस टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। अगर आप जॉब की तलाश कर रहे हो तो आपके लिए खुशखबरी है। अनअकैडमी लेकर आया है latest YouTube channel engineering jobs by Unacademy. इस चैनल में लेटेस्ट जॉब अपडेट्स के अलावा आपको अपने इंडस्ट्रियल स्किल सेट को इंप्रूव करने के लिए मैटलैब, ऑटोकैड, एनसी, सॉलिडवर्क्स जैसे सॉफ्टवेयर की बिल्कुल फ्री ट्रेनिंग मिलेगी। जॉब जॉकी अनु के द्वारा आपको यहाँ पे डेली बेसिस पे जॉब अपडेट्स मिलेंगे, साथ ही इंटरव्यू प्रिपरेशन और इसके अलावा लिंक्डइन मास्टरी, इनसे रिलेटेड आपको वीडियोस यहाँ पे इस चैनल पे मिलने वाले हैं। साथ ही ड्रोन्स को किस तरह से बनाना है, व्हीकल टेयर डाउन और इस तरह के बहुत सारे आपको कंटेंट जो है इस चैनल पे मिल जाएंगे। सो चैनल को आप जरूर से सब्सक्राइब कर ले। हर 100 सब्सक्राइबर के पास मौका है एक हजार रुपए का अमेजॉन वाउचर जीतने का। चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। आप इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले। चलिए हम टॉपिक में वापस आते हैं। तो फ्रेंड देखो, अगर आपसे ये पूछा जाए कि आप किस Tyre को सबसे ज्यादा बेहतर सेफ बताओगे अपने लिए, तो आपका जवाब होगा कि जिस Tyre से राइडिंग या ड्राइविंग के समय में आपको बेहतर हैंडलिंग मिले, बेहतर स्टेबिलिटी मिले, Tyre के वजह से जो गाड़ी है वो वॉबल नहीं करे, वो लड़खड़ाए नहीं, हाई स्पीड में जो अपने गाड़ी को चलाओ तो आपको बेहतर ट्रैक्शन कंट्रोल मिले, यानी कि Tyre रोड्स को बेहतर तरीके से पकड़ के चले, रोड ग्रिप बेहतर हो, Tyre रोड को छोड़े नहीं, और खास करके जब आप हाई स्पीड ब्रेकिंग करो तो उस टाइम पे जो Tyre के वजह से है वो आपकी गाड़ी जो है वो फिसले नहीं, चक्का फिसले नहीं। आप बोलोगे कि उसी तरह के Tyre को हम कह सकते हैं कि भाई वो राइडिंग के लिए सेफ है और उस Tyre को आप लगाना भी प्रीफर करोगे। लेकिन देखो गलती कहां पे हो जाता है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये सारी चीजें जो मैंने आपको बताई ये पॉसिबल कब होती है। ये पॉसिबल तब होती है जब आपका जो Tyre का जो tread का पैटर्न है वो सही हो, वो बिल्कुल जो है वो रोड ग्रिप के हिसाब से परफेक्ट हो।
वैसे tread पैटर्न के बारे में आपको बहुत शॉर्ट में बताना चाहूँगा कि जो Tyre में आपको ग्रूव्स कटे हुए दिखाई देते हैं, जो Tyre का डिज़ाइन होता है, बेसिकली हम लोग टेक्निकली इसे tread कहते हैं और इन ट्रेड्स की वजह से ये सारे कुछ जो है वो पॉसिबल हो पाते हैं। लेकिन सिंपल सी बात यह है कि जब Tyre में आप थोड़ा यूनिक के चक्कर में, थोड़ा Fancy दिखने के चक्कर में इस तरह के Tyre को चुन लेते हो, जो कि मैंने यहाँ पे मार्क करके रखा है, तो जब आप इस तरह के ग्रूव्स वाले tread वाले Tyre को चुन लेते हो तो सिंपली प्रॉब्लम ये आने लगता है कि जब आप बहुत हाई स्पीड में राइडिंग ड्राइविंग कर रहे हो या जब ऊबड़ खाबड़ वाला रोड हो, खास करके जब मिट्टी वाला रोड हो, इसके अलावा जब बारिश हो रही हो या जब आप हाई स्पीड में ब्रेकिंग कर रहे हो, इमरजेंसी ब्रेकिंग कर रहे हो, तो सिंपली जो ग्रूव्स है, ये जो tread के पैटर्न है वो उतनी बेहतर तरीके से रोड ग्रिप प्रोवाइड नहीं कराते। कई बार इसके वजह से क्या होता है, स्किडिंग का, चक्के का फिसलने का चांस होता है और खास करके हाई स्पीड में आप देखोगे कि जो आपकी गाड़ी है वो वॉबल भी करती है, नॉर्मल Tyre के मुकाबले ज़्यादा वॉबल करती है अगर आप इस यूनिक Fancy तरह के tread वाले Tyre को चुन लेते हो। मैक्सिमम लोग इस पर गौर नहीं करते। अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो वो बाकी चीज़ों को देखते हैं कि भाई हैंडल बार में तो प्रॉब्लम नहीं है, क्या सॉकर सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, लेकिन ये सब कुछ जो है वो Tyre के जो आपने यूनिक Tyre लगा दिया, Fancy Tyre लगा दिया, बेहतर tread पैटर्न देखने के चक्कर में जो Tyre लगा दिया है, उस वजह से भी ये सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगते हैं। और खास करके आपको मैं कहना चाहूँगा, आप सब देखते हो कि मैक्सिमम जो कंपनीज है जो अपना नया bike, नया scooter, उनका Tyre देखोगे तो वहां पे भी आप देखोगे कि कंपनी खुद चाहती है कि उनका जो bike है वो ज़्यादा बिके, वो ज़्यादा अट्रैक्टिव हो, फिर भी कंपनी क्या प्रीफर करती है कि वो Tyre जो है वो आप जिस तरह का Fancy ढूंढते हो उस तरह का Tyre ओरिजिनल वाला लगा के नहीं देती है, क्योंकि उन्हें ही पता है कि कहीं ना कहीं जो सेफ्टी है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि भाई दिखने के चक्कर में हम गलत Tyre दे दें। और तो नए गाड़ियों में भी आपको इस तरह के Fancy Tyre नहीं देखने को मिलते। तो सिंपल से मैं आपको राय देना चाहूँगा कि देखो भाई, बाकी चीज़ों में आप कॉम्प्रोमाइज़ कर लो, लेकिन चूंकि गाड़ी का कंप्लीट वेट जो है वो Tyre के ऊपर में ही होता है, तो Tyre सही होना जरूरी होता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप कोशिश करो कि बेहतर रोड ग्रिप वाला, एक बेहतर क्वालिटी का, बेहतर कंपनी का Tyre लगे, उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं करें और एक अच्छा Tyre को चुने। ये नहीं कि Fancy यूनिक वाला Tyre चुन ले, इससे गड़बड़ हो सकता है, कई बार इससे एक्सीडेंट हो जाता है। अगर एक्सीडेंट हो जाएगा तो नुकसान आपका होगा, कंपनी को तो बेचना है, कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन आपकी राइडिंग या ड्राइविंग सेफ होना जरूरी है। इसलिए मैंने ये वीडियो को बनाया है, क्योंकि मैंने देखा कि बहुत से लोग यूनिक दिखने के चक्कर में इस तरह के Tyre को प्रीफर करते हैं। तो उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.